हे स्टूडेंट्स, आप सभी का MeeNCAT पीसी के चैनल में स्वागत है। आप सभी स्टूडेंट्स को आज इस वीडियो में मैं विप्रो के एनरोलमेंट लेटर यानी कि ऑफर लेटर के बारे में बताने जा रहा हूँ। ठीक है, ये ऑफर लेटर 16 फरवरी 2022 को MeeNCAT पीसी के स्टूडेंट्स रजनीश प्रजापति, जो कि बीसीए का स्टूडेंट है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का, उसे विप्रो ने ऑफर किया हुआ है। तो ये विप्रो का ऑफर लेटर उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बीसीए और बीएससी के स्टूडेंट्स WILP प्रोग्राम से प्लेसमेंट पा रहे हैं। तो इस ऑफर लेटर में हम देखेंगे कि विप्रो क्या-क्या बेनिफिट्स दे रही हैं, सारी चीज़ें आप प्लेसमेंट के बाद इसे सेम कैसे पाएंगे, इन सब चीज़ों को आप ध्यान से देखना। ठीक है, चलो आओ देखते हैं विप्रो के ऑफर लेटर के बारे में। तो विप्रो का ऑफर लेटर यानी कि एनरोलमेंट लेटर के सब्जेक्ट में ये WILP work integrated learning programme के लिए है। ठीक है, जिसमें अगर आप WILP के थ्रू प्लेसमेंट पाते हैं तो आपका डिजिग्नेशन स्कॉलर ट्रेनिंग का होगा। ठीक है, आपको विप्रो सारे बेनिफिट के बाद आपको सीनियर प्रोजेक्ट इंजीनियर बनाएगी। तो आप सभी देखिएगा ध्यान से, आप एक एक वर्ड पढ़िएगा, एक एक वर्ड में इसमें देखना सबसे बेहतर पॉइंट पढ़ने वाला क्या है। The duration of the academic programme shall be 48 month from the date of the enrolment to the academic programme. ध्यान से देखना इस बात को। You will be enrolled into the academic program within 12 month from the date of joining. Your date of joining will be intimated through a separate communication. Okay, यहाँ पर आप सभी इस पॉइंट को ध्यान से पढ़िएगा, ये पॉइंट आप सभी के लिए है। ठीक है, और ये लेटर देखना Aparna Salian general manager human resource Wipro की मैनेजर हैं, इन्होंने रिड्यूस किया। ठीक है, term and conditions of scholarship, scholarship की टर्म एंड कंडीशंस क्या है आप इसको ध्यान से देखना। प्रोफाइल के बारे में आपको एमटेक डिग्री भी स्पॉन्सर होगा, ध्यान से देखना। सैलरी भी आपको मिलेगा, सारी चीज़ें, सारे बेनिफिट्स विप्रो आपको देने वाले हैं। ठीक है, ये प्रोफाइल में आप सभी लोग पढ़िएगा। आप सेकंड ड्यूरेशन आप पढ़िएगा, ड्यूरेशन में क्या कैसे है, सब कुछ इसमें गिवन हुआ है। ठीक है, ये लेटेस्ट एनरोलमेंट लेटर है विप्रो का। थर्ड पॉइंट अपॉइंटमेंट डिटेल क्या है, इसके बारे में आप सभी लोग पढ़िएगा एक एक पॉइंट। ठीक है, और फोर्थ पॉइंट आपका स्कॉलरशिप यानी स्टाइपेंड एंड बेनिफिट्स, इसके बारे में आप सभी पढ़िएगा। ठीक है, आपको क्या कैसे मिलने वाला है, आप सभी लोग एक एक पॉइंट इसका पढ़िएगा। एक एक पॉइंट पढ़ने के बाद आपका यहाँ पर जो डिटेल है इस टेबल में, इस टेबल के डिटेल को पढ़िएगा।
पीरियड यानी कि जब आप एम टेक फर्स्ट ईयर में होंगे तो आपका जो स्कॉलरशिप होगा, यानी आपको सैलरी नहीं स्कॉलरशिप मिल रहा है पढ़ने के लिए फिफ्टीन थाउजेंड और E S I four hundred eighty eight. Total आपका फर्स्ट ईयर में जो पर मंथ विप्रो आपको प्रोवाइड करेगा fifteen thousand four hundred eighty eight rupees per month first year में आपको देगा। जब आप सेकेंड ईयर एम टेक में जाएंगे तो seventeen thousand plus five five three equal to seventeen thousand five hundred fifty three rupees per month आपको मिलेगा। जब आप थर्ड ईयर एम टेक में जाएंगे, एम टेक भी आपका फ्री ही होगा, ध्यान से सोचिएगा आप लोग, ठीक है। थर्ड ईयर में आपको nineteen thousand six hundred eighteen E S I total आपको प्रोवाइड करेगा Wipro nineteen thousand six hundred eighteen rupees. And the final year, जब आप फाइनल ईयर में होंगे तो आपको ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पर मंथ मिलेगा, ई एस I zero होगा, आपकी जो salary fourth year M tech में होगी ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पर मंथ होगी, ठीक है। उसके बाद आप सभी नीचे पढ़िएगा, नीचे के बाद आप सभी यहाँ पर पढ़िएगा, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं, ठीक है। आप सभी लोग इस बेनिफिट्स, इस वीडियो को पॉज करके एक एक पॉइंट अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। बुक अलाउंस आपको पढ़ने के ड्यूरिंग में जो एम टेक कर रहे हैं बुक का अलाउंस भी मिलेगा ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, ध्यान से देखना है, ठीक है। स्कॉलरशिप एडवांस आपको इसके बारे में भी ध्यान से पढ़िएगा। ट्रेनिंग एग्रीमेंट आपका क्या होगा इसे भी आप ध्यान से पढ़िएगा। फिफ्थ पॉइंट जो है ट्रेनिंग एग्रीमेंट। सिक्स पॉइंट आपका project readiness programme PRP. PRP क्या होता है, पीआरपी हमारी यूट्यूब चैनल पर पीआरपी का वीडियो है, उसे आप देख लेना और इसके बारे में थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा यहाँ पर। सेवन्थ पॉइंट आपका क्या है, regulations of academic study MTech, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। आपको हर एक चीज़ यहाँ पर क्लियरली मेंशन मिलेगा, ठीक है। विप्रो मल्टीनेशनल कंपनी है, आपको बेहतर देने वाली है। आप सभी पॉइंट्स इसमें पढ़िएगा। सेवन्थ नंबर पॉइंट का जितने भी पॉइंट्स हैं इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान से पढ़िएगा हमारे वीडियो को पॉज करके, ठीक है। इन सभी पॉइंट्स को आप पढ़िएगा, जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर गिवन हैं, ध्यान से देखना। सभी पॉइंट्स आप बेहतर और पेशेंस के साथ पढ़ें। नंबर एट्थ पॉइंट पर फिर आना, ठीक है, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, इसके बारे में भी आप पढ़िएगा, ये भी आपको कुछ एक्स्ट्रा ही देने वाला है, ध्यान से पढ़िएगा। आपको अगर विप्रो में प्लेसमेंट चाह रहे हैं तो एक एक पॉइंट को पहले से देखना होगा, ठीक है। नाइन्थ नंबर पॉइंट में आप देखिएगा, नाइन्थ नंबर पॉइंट्स आप बेहतर पढ़िएगा। नाइन्थ के बाद आप टेंथ भी पढ़िएगा वीडियो को पॉज करके। टेंथ के बाद आप eleventh assignment of the intellectual property आप पढ़िएगा, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में आप posting of थर्ड पॉइंट आप मिसकंडक्ट, ठीक है, आप सभी पॉइंट्स को ध्यान से पढ़िएगा। Fourth, cancellation of the enrolment, इस बात को भी ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान से देखिएगा। फोर्टी नंबर पॉइंट। फिफ्टीन आपका स्टडी हार्स, क्या क्या कैसे पढ़ाई चलेगा वहाँ पर, आप विप्रो में क्या कैसे होगा, सारी चीज़ें आपको फिफ्टीन में फाइव पॉइंट्स हैं, आप फाइव पॉइंट्स को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सिक्सटीन आपका जर्नल, सेवनटीन कोई बहुत विशेष नहीं है, ठीक है। आप एटीन पढ़िएगा, acceptance of the enrolment letter, जो इसमें एक्सेप्ट हुआ है लास्ट में देखिएगा। और इसके बाद एनेक्जर आप पढ़िएगा, annexure act two hundred, annexure first, annexure second, annexure second देखिएगा, एनेक्जर थर्ड आप देखिएगा, initial induction programme I I P, ठीक है, विप्रो के द्वारा। सीआरपी आप पढ़िएगा, आप टीआरपी पढ़िएगा, सीआरपी एंड टीआरपी क्या होता है इसके बारे में आप ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है, जो एनेक्जर फोर्थ में थर्ड में होगा, ठीक है। एनेक्जर फोर्थ आपका है पोस्ट कन्वेंशन डिटेल्स, यानी आपको बेनिफिट क्या-क्या मिलने वाले हैं। एनेक्जर नंबर फोर्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखेंगे। Post successful completion of your course, यानी कि आपका एमटेक फिनिश होने के बाद, and conversion to full time employment, you will be part of the campus program which has a special bonus and added career path. Please find below the compensation and bonus plan as part of the program which will be effective from your joining date with Wipro as a full-time employment. ध्यान से देखिएगा, your completion post successfully, your compensation post successfully completion of your course and joining as a full-time employee will be the 6 lakh per annum. Means आपका जब एमटेक फिनिश होगा तो आपको 6 lakh per annum minimum starting होगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिएगा ये बोनस पॉइंट के बारे में, जब आप एमटेक फर्स्ट ईयर को क्रॉस करेंगे, सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर का जो बोनस होगा आपके परफॉर्मेंस पर 1 लाख टू 1.5 लाख आपको मिलेगा सैलरी के बाद। जो आपने सैलरी स्ट्रक्चर ऊपर देखा है उसके बाद आपको पर एनम हर साल बोनस देखो, विप्रो 1 लाख से 1.5 लाख, सेकेंड ईयर में भी वही 1 लाख से 1.5 लाख, थर्ड ईयर में भी आपका 1 लाख से 1.5 लाख पर एनम होगा। ये आपका एक्स्ट्रा बेनिफिट है, ध्यान से देखिएगा। आप अच्छे से परफॉर्म करना ड्यूरिंग the MTech Wipro में, आपको बेहतर बोनस भी मिलने वाला है। ये पोस्ट एनेक्जर नंबर फोर्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान से देखिएगा इस बात को, ठीक है। नीचे आएगा, सारे कुछ पढ़ने के बाद एनेक्जर फिफ्थ पढ़िएगा, ठीक है। आप नेक्स्ट नीचे सारे एक एक पॉइंट पढ़ने के बाद देखिए, ये जब ऑफर आया था एक्सेप्ट के टाइम का बटन है, ध्यान से देखने, अगर आप यहाँ पर एक्सेप्ट करते हैं तो यहाँ पर एक्सेप्ट आएगा, उसके बाद सिग्नेचर आप करेंगे। सिग्नेचर करने के बाद आपका जो मेल होगा उस पर आपका ऑफ़र एक्सेप्ट हो जाएगा। एक्सेप्ट होने के बाद ये जो नीचे रजिस्टर्ड नंबर है, विप्रो का टी फॉर टेलीफोन नंबर, डोडा कनेली का फैक्स, ठीक है, सरजापुर रोड आपका जो बेंगलुरु है, ये आपका विप्रो का एड्रेस है, telephone number, fax number, email ID, Wipro website यानी आपका आपका ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर गिवन हुआ है। तो ये आपको तब प्रोवाइड होगा जब आप विप्रो में प्लेसमेंट पा जाएंगे और आपको ऑफ़र एक्सेप्ट करने का मैसेज आएगा। यदि आप विप्रो में एक्सेप्टेड हैं तो एक्सेप्ट पर क्लिक करिएगा, नहीं तो आप डिक्लाइन पर क्लिक करिएगा। अगर आप डिक्लाइन पर क्लिक करते हैं तो यानी कि विप्रो समझ जाएगा आप विप्रो में इंटरेस्टेड नहीं हैं। यदि आपके पास ऑफ़र कोई नहीं है और आप विप्रो लवर्स हैं, आपकी ड्रीम कंपनी विप्रो है, तो आप जो है विप्रो में इस ऑफ़र के एक्सेप्ट बटन पर क्लिक करिएगा और अपने ऑफ़र को डाउनलोड ज़रूर कर लेना। याद रहे, ऑफ़र ये जो हमने वीडियो में ये जो आपको मिल रहा है इसे डाउनलोड ज़रूर करना, क्योंकि इन केस ऑफ विप्रो आपको ज्वाइनिंग ना भेज पाए तो आपके पास कुछ प्रूफ हो, इस प्रूफ को आप शो कर सकें कि हाँ आपके पास ऑफ़र आया था, आपने एक्सेप्ट किया था और ऑफ़र एक्सेप्ट करने के बाद ज़रूरत पड़ने पर आप जो है विप्रो कांटेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसे डाउनलोड नहीं करेंगे, आपके पास ये दोबारा डाउनलोड करने का चांस भी नहीं मिलता है, आपके पास कोई भी प्रूफ नहीं रह जाएगा। इसीलिए आपको मैं यही बताऊंगा कि आप सभी स्टूडेंट्स विप्रो के ऑफ़र लेटर यानी एनरोलमेंट लेटर को एक्सेप्ट करें। आप सभी को विप्रो के करियर या विप्रो की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। सभी स्टूडेंट्स मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें।